हेलो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने Indus Valley Civilization की कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स हड़प्पा, मोहनजोदारो, लोथल और धोलावीरा को कवर किया था। और आज की इस वीडियो में हम लोग Indus Valley Civilization की एक और इम्पॉर्टेंट साइट KALIBANGAN को कवर करेंगे। KALIBANGAN राजस्थान में है, बट ये जो नाम है ये पंजाबी नाम है, जिसका पंजाबी में मतलब है ब्लैक बैंगल्स। एक्चुअली KALIBANGAN का जो माउंट है उसके आसपास पंजाबी स्पीकिंग लोकेलिटीज़ हैं और क्योंकि इस माउंट की सरफेस पर बहुत सारी ब्लैक बैंगल्स मिली हैं तो इसीलिए इस साइट का नाम KALIBANGAN रख दिया गया। ये साइट घग्गर रिवर के बैंक्स पर बसी हुई है जो अब सूख चुकी है और इस साइट को एक्सकवेट किया था बीबी लाल और के घोष ने। KALIBANGAN की खास बात यह है कि इस साइट में आपको हड़प्पन कल्चर के साथ साथ प्रोटो हड़प्पन कल्चर के भी एविडेंसेस मिलते हैं, यानी ये साइट harappan civilization से पहले भी एग्जिस्ट करती थी और harappan civilization के समय में तो थी ही। प्रोटो harappan civilization के दौरान हल से जोता गया ये खेत KALIBANGAN से मिला है और इसे इंडिया का अर्लीस्ट प्लॉट फील्ड माना जाता है। एक्चुअली Indus Valley Civilization में कहीं पर भी हल नहीं मिला है, बट क्योंकि KALIBANGAN के प्रोटो हड़प्पन फेज में ये प्लॉट फील्ड मिला है तो इससे ये पता चलता है कि harappan civilization में लोग हल से खेत जोतते होंगे और उनके हल मेटल के नहीं बल्कि वुडन होंगे, इसीलिए समय के साथ डीके हो गए और उनके कोई ट्रेसेस नहीं मिले। हालांकि बनावली से हल के टेराकोटा मॉडल्स ज़रूर मिले हैं। इसके अलावा यहाँ पर गौर करने वाली बात यह भी है कि KALIBANGAN के इस खेत को जिस तरह जोता गया है उससे पता चलता है कि यहाँ के लोग मिक्स क्रॉप कल्टीवेशन किया करते होंगे। KALIBANGAN से हड़प्पा, लोथल और रंगपुर की ही तरह राइस के ट्रेसेस भी मिले हैं। और अगर बात करें टाउन प्लानिंग की तो बाकी की Indus Valley Civilization की ही तरह यहाँ पर भी जो सिटेडल है वो रेज प्लेटफॉर्म पर है और वेस्ट में है, जहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग्स हैं, जबकि लोअर सिटी ईस्ट में है जहाँ पर आम लोग रहा करते होंगे। सिटेडल के साउथ में हमें कुछ रेज प्लेटफॉर्म्स और पिट मिले हैं जहाँ पर एशेज और चारकोल है और इसीलिए इन स्ट्रक्चर्स को फायर अल्टार्स के रूप में आइडेंटिफाई किया गया है। ये ज़रूर किसी पब्लिक रिलीजियस प्रैक्टिसेस से संबंधित होंगे। इसके अलावा जो लोअर सिटी है वो बाकी की Indus Valley Civilization की तरह सिस्टमेटिकली प्लान्ड है और यहाँ पर सिटेडल और लोअर सिटी दोनों ही फोर्टिफाइड हैं। बट बाकी Indus Valley Civilization में ज़्यादातर बर्न ब्रिक्स यूज़ हुई हैं, जबकि KALIBANGAN में ज़्यादातर मड ब्रिक्स का यूज़ हुआ है। बट यहाँ की एक फ़ीचर ये भी है कि यहाँ पर हर एक घर में एक वेल देखने को मिलता है। हर घर में कुआं बाकी साइट्स पर नहीं मिला है, तो ये यहाँ की एक यूनिक फीचर है। और हाँ, यहाँ पर मदर गॉडेस फिगरीन्स जो कि ऑलमोस्ट हर एक साइट पर मिली है वो यहाँ पर देखने को नहीं मिली हैं। ऐसा लगता है कि मानो यहाँ पर मदर गॉडेस की फिगरीन्स को बैन कर रखा हो। और इसके अलावा इस साइट की एक इम्पॉर्टेंट फीचर ये भी है कि यहाँ पर एक सिलेंड्रिकल सील भी मिली है। Actually cylindrical seals West Asia में काफ़ी ज़्यादा कॉमन थी। Indus Valley Civilization में सिलेंड्रिकल सील्स कहीं देखने को नहीं मिली है, बट यहाँ पर KALIBANGAN में एक सील मिली है जिस पर इंडियन मोटिव है, यानी ये cylindrical seal Indus Valley Civilization की ही है।
इस सील में एक वुमेन के दोनों तरफ एक एक आदमी खड़ा है और उन दोनों ने एक हाथ से उस औरत को पकड़ा है और दूसरे हाथ में उनके तलवार है। ये सील ह्यूमन सेक्रीफाइस को दर्शाती है। तो ये थी डिटेल्स KALIBANGAN की। एंशिएंट हिस्ट्री की सभी वीडियोस की पीडीएफ आप Bookstawa App से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इंडियन पॉलिटी और इंडियन हिस्ट्री को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। Thank you for watching and supporting Bookstawa.